नमस्कार के आपिटल टीवी उत्रप्रदेश देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ पूझा UP में राजसभा की 11 सीटों पर चुनाओ होने हैं जिसके लिए बीजेपी ने तयारिया शुरू कर दी है और राजसभा चुनाओ के लिए अपना फॉर्मूला भी तयार कर लिया है साथी बीजेपी ने साफ कर दिया है कि वो सपा की राह पर नहीं चलेगा अपनी अलग राह बनाएगी क्या कुछ है पूरा मामला देखें इस रिपोर्ट में उतर प्रदेश में राजसभा की 11 सीटों पर होने वाले चुनाओ के लिए भारती जंटा पार्टी ने भी तयारियां शुरू कर दी है जबकि समाजवादी पार्टी पहले से ही तीन सीटों के लिए प्रत्याशियों के नामों का एलान कर चुकी है चर्चा है कि बीजपी राजसभा चुनाओ के लिए सपा के फॉर्मुले को नहीं अपनाएगी और सयोगी दलों को एक भी सीट नहीं देगी जबकि समाजवादी पार्टी ने अपने सयोगी रास्टे लोगदल के अध्यक्ष जैन्त चौधरी को राजसभा चुनाओ के लिए समर्थन देने का फैसला किया है हलाकि जैन्त चौधरी सपा और रालोत के सयुक्त प्रत्याशी होंगे जानकारी के मुताबिक उत्रप्रदेश में बीजपी सरकार की सयोगी अपना दल और निशात पार्टी भी राजसभा सीट के लिए उमीद लगाए हुए थे जबकि अपना दल की प्रमुख अनुप्रिया पटेल ने राजसभा के लिए सीट की मांग कर रही थी लेकिन बीजपी अपने सयोगी दलो को एक भी सीट देने के पक्ष में नहीं है बताया जारा है कि उत्रप्रदेश बीजपी की तरब से जिन 21 दावेदारों के नाम आलाकमान को भेजे हैं उसमें एक भी सयोगी दल के नेता का नाम शामल नहीं है गौर्टलब है कि 11 राजसभा सीटों के लिए 10 जून को चुनाव होने वाले हैं और सपा अभी तक 3 सीटों पर अपने प्रत्याशियों को उतार चुकी है हलाकि 34 सीट के लिए उसने किसी का नाम तै नहीं किया है और नहीं किसी को समर्थन देने का एलान किया है आपको याद दिला दे कि राज में हुए विधानसभा चुनाव में बीजपी ने अपना दल और निशाद पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ा था अब संयोगी दल होने के नाते अनुप्रिया पटेल ने राजसभा के लिए सीट की मांग भी की है अनुप्रिया प्रटेल ने इसके लिए सपा का उधारन बताया है और कहा कि कम सीटे होने के बावजूद सपा ने एक सीट रालोत को दी लिहाजा संयोगी दल होने के नाते उनकी पार्टी को भी एक सीट मिलनी चाहिए मीडिया रिपोर्ट की मुताबिक यूपी बीज़पी की और से जो 21 नाम अलाकमान को भीजे गए है उसमें संजय सेट, जैप्रकाश, जफर इसलाम, नरेश अगरवाल, प्र्यांका रावत, शियो प्रताब शुकला, सुरेंद्र नागर के नाम शामिल है असल में बीज़पी राजसभा चुनाओ के जरिये लोकसभा चुनाओ को साधना चाहती है और वो जाती और छेत्र समयकरणों को ध्यान में रखकर प्रत्याशी खोशित करना चाहती है ऐसे में अब देखने वाली बात ये होगी कि आखिर बीज़पी अपनी इस कोशिश में कितनी काम्याब रहती है और देखना दल्चस्प ये भी होगा कि इस फैसले के बाद गडबंधन में उठने वाली बागी सुरों को बीज़पी कैसे दबाती है जिसे गडबंधन में डरार ना पड़े इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे है कैपिटल टीवी उत्रप्रदेश नमस्कार